आज की रेस्पी है पनीर बलाई गोर्मा एक पैन में हम थोड़ा सा ओयल डालेंगे और पनीर को हम शालो फ्राई करेंगे आप चाहो तो डिफ्राई कर सकते हो और चाहो तो बिना फ्राई भी योज़ कर सकते हो इसको दो जो साइट अच्छे से गोर्डेन प्राउन कर लेंगे इसे अब प्लेट में हम निकाल लेंगे गैस पर हम वही पैन रखेंगे इसमें हम लगवग डेड़ का पानी डालेंगे और ठोड़े सा हम हरी इलाईची, लंग और ठोड़े से काली मेर्च और दालचीनी पानी को बॉइल होने पे हम प्याच को आइट करेंगे इसमें थोड़ा सा लहसूल हरी मेर्च और अद्रक आइट करेंगे और मुट़ी भर काजू अब इसे थोड़े देर चला के हम इसे 12 से 15 मेर तक धक्के कूप करेंगे पन्दय में ठोग गया है पानी प्यास पुड़ा अब्जर्ब कर लिया है अगर पानी रह जाए तो आप इस्ट्रेंड कर ले अब इसे थोड़ा से ठंड़ा होने पे हम स्वाइब इस निकाल देंगे अगर आपको तीखा नहीं पसंद दें तो मिक्सल जार में हम डालेंगे और इसमें हम आधा कप दही आड़ करेंगे मेरे पास गाय का दूद का दही था तो थोड़ा पतला है इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे प्यूरी हमारी रेडी हो गई है गैस पे फिर वही पैन रखेंगे और एक टीश्पून बटर या घी एड़ करेंगे इसमें थोड़ा सा हिंग डालेंगे और वही हरी मिर्च जो हमने प्यास से निकाली है उसे आड़ करेंगे और अपने ग्राइंड की हुई प्यूरी को आड़ करेंगे इसमें थोड़ा नमक भी आड़ करेंगे और थोड़ा सा क्रीमी टेक्शर देने के लिए हम दो टेबल स्पून भरके दूद आड़ करेंगे और धक्के इन्हें पान से साथ मिर्ट तक कुक करेंगे यह मारा अच्छे से कुक हो गया है अब इसमें हम पनीर को भी आड़ करेंगे थोड़ी देर श्टर्ट करेंगे आप चाहो तो इस स्टेज पे गरम मसाला भी आड़ कर सकते हो उसे ढखके हम दो से तीन वेट पकाएंगे पनीर मलाई कोर्मा हमारा रेडी कैसु करेंगे ओफ और इंगी करेंगे हम फ्लैटिंग आपको मेरी रेजपी अच्छी लग रही है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए और साथ में बाल आइकन में प्रिस कर लेजिए पनीर मलाई कोर्मा डान और ऐसे ही रेजपी देखने के लिए मेरी चैनल से जुड़े रहें थाइंक यू